गुड इवनिंग आज tenth September world suicide prevention day है और अभी देर शाम में ही पता चला कि Maharashtra स्टेट में Amravati dist के एक तेरह साल बच्चे ने जो एट्थ क्लास में था suicide कर ली क्योंकि उसे टीचर ने पनिश किया था और बच्चे उसकी हंसी उड़ा रहे थे। हम इस बहस में नहीं पड़ेंगे कि बच्चे की कितनी गलती थी और टीचर का पनिश करना सही था या नहीं सही था। हम सिर्फ ये देखेंगे कि बच्चे बच्चे की एज क्या थी और उसने suicide क्यों किया और उस suicide को roka ja sakta था क्या। जहाँ तक कि जो मैंने news पेपर में पढ़ी है तो मुझे ये पता चला कि उसकी मम्मी घर में नहीं थी, वो मार्केट किराना लाने के लिए गई थी और ये घर में अकेला था। उसने एक suicide नोट भी लिखा जो अपने खिलौने के बॉक्स पे उसने वो सेलो टेप से उसको चिपकाया भी और फिर बाद में पंखे से फंदा लगाकर वो उसने suicide कर लिया। बच्चे गलतियां करते ही हैं और उन्हें उनके बड़े पनिश करते भी हैं। बहुत बार पनिश करना ज़रूरी भी हो जाता है। वैसे भी ये साइकोलॉजी में रिवार्ड एंड punishment दोनों को इक्वल इम्पोर्टेंस है, इसलिए ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है कि आप किसी बच्चे का नर्चर उस punishment के बग़ैर भी कर सकें। ऑब्वियसली रिवॉर्ड देना बहुत अच्छी बात है, बच्चों को अप्रिशिएट करना ही चाहिए और अप्रिशिएट करने से बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस आते हैं, आपको एक अच्छा रिज़ल्ट देखने के लिए मिलता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि punishment की कोई जगह नहीं है। लेकिन आजकल जिस तरह से इस अप्रोच को प्रमोट किया जा रहा है कि बच्चों को पनिश नहीं करना चाहिए, बच्चे suicide कर लेते हैं, इवन बच्चों को एग्ज़ाम में मार्क्स कम आए तो बच्चे suicide कर लेते हैं, फेल हो गए तो suicide कर लेते हैं। तो ये एक बहुत सोचने वाला मुद्दा है। इस बात पर सोचना चाहिए कि पेरेंटिंग में कहाँ गलती हो रही है या ऐसा जो बच्चे जिस इन्वायरमेंट में बड़े हो रहे हैं उसमें कहाँ कौन सी कमी रह गई है, नर्चरिंग में कौन सी कमी रह गई है, या फिर बच्चे का बेसिक जो उसका ब्लूप्रिंट है उसमें कोई कमी है क्या, मतलब बाय नेचर ही वो ऐसा है या फिर उसको कोई प्रॉब्लम है, वो एडीएचडी है या फिर और किसी भी तरह का उसको ट्रॉमा है, कुछ भी है। आखिर ऐसे क्या वजह है कि इतनी छोटी-छोटी बातों पर, या फिर ठीक है समटाइम्स बात बड़ी भी हो सकती है, लेकिन ऐसी क्या वजह है कि यंगस्टर्स suicide कर रहे हैं और वो किसी से हेल्प लेने के बजाय, किसी से शेयर करने के बजाय suicide को प्रेफर करते हैं। तो हम देखते हैं इस वीडियो में कि क्या, पहले तो हम ये देखेंगे कि वार्निंग साइंस क्या होते हैं suicide के, और फिर उसके बाद में हम देखेंगे कि उसके रीज़न्स क्या हो सकते हैं।
ये जो अभी मैंने बच्चे के बारे में बताया कि उसने सिर्फ school m punishment milne pr suicide कर ली, यानी उसने किसी से शेयर नहीं किया, अपनी मम्मी से नहीं बताया, अपनी कोई फ्रेंड से नहीं बताया, जिस दिन school में इंसिडेंट हुआ उसी दिन उसने घर में आके suicide कर ली। तो ये एक इम्पल्सिव बिहेवियर है। तो माइट भी बच्चा एडीएचडी हो, बच्चे की हिस्ट्री नहीं मालूम है इसलिए कुछ भी श्योरिटी से नहीं कहा जा सकता। Attention deficit hyper active disorder भी बहुत सारे बच्चों में होता है और ये भी एक रीज़न बन सकता है suicide का। और अगर ये नहीं भी हो तो वैसे भी जो टीन एजर्स होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं, मोस्टली इनमें सुसाइडल जो सुसाइडल अटेम्प्ट आता है या सेल्फ हार्म बिहेवियर आता है, ये मोस्टली मोस्टली इम्पल्सिव होता है। बिल्कुल अचानक से ये लोग डिसीज़न लेते हैं और फ़ौरन ही अटेम्प्ट भी कर लेते हैं और बहुत बार इनकी जान चली जाती है। वैसे भी जो पूरे वर्ल्ड में ही हम कह सकते हैं कि अभी डेथ का सेकेंड लार्जेस्ट रीज़न suicide ही बन रहा है। लेकिन उसके अपार्ट जो लोग हैं जिनके वजह से लास्ट वीक एक news सुनी थी कि दिल्ली में सफदरजंग की एक final year MBBS final year की बच्ची ने suicide किया डॉक्टर ने। अभी उसके पहले एक news सुनी थी, पंद्रह दिन शायद हुए होंगे मुश्किल से, उसको एमबीबीएस के थर्ड ईयर के लड़के ने suicide किया, जबकि वो अपने टाइम में नीट का टॉपर था। तो ये सारे लोग जो बज़ाहिर लाइफ में बहुत सक्सेस दिख रहे हैं, बहुत अच्छे दिख रहे हैं, लाइफ इनका सब कुछ अच्छा चल रहा है, या फिर ये एक थोड़े से मैच्योर्ड एज में, एकदम टीनेजर में नहीं है, तेरह चौदह साल की उम्र में नहीं है ये, या फिर उससे छोटे बच्चे भी कुछ कुछ होते हैं पर वो थोड़े कम, उनमें थोड़ी कम होती है ये टेंडेंसी। तो बहरहाल ये जो थोड़े से बड़े हैं लेकिन यंग ही हैं, तो ये लोग क्यों suicide करते हैं, तो इसके रीज़न्स के बारे में हम यहाँ पर देखेंगे पहले, फिर बाद में हम उस बच्चे के बारे में भी आते हैं। तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। एक तो सबसे पहले तो उसकी टॉकिंग, वो इंसान जो जिसके मन में सुसाइडल थॉट्स चल रहे हैं वो किस तरह की बात कर रहा है, ए, मतलब वो उसको अपना आप दूसरों पर बोझ लगने लगता है और वो एक्सप्रेस भी करता है अपने व्यूज़, अपने आप को मारने की बात करता है और उसको जीने की कोई चाह नहीं है, ज़िंदगी से धूल उचाट हो गया है, अब मरने को जी चाहता है या अब अच्छा नहीं लगता है, लाइफ में रखा ही क्या है, इस तरह की वो बातें करता है। उसका मूड, वो काफ़ी डिप्रेशन में दिखाई देता है, आइसोलेटेड होता है, चीज़ों में से उसका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, बेचैन रहता है या फिर बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगता है या बिल्कुल खामोश हो जाता है। और एक इनका बिहेवियर, एक तो इनमें अल्कोहल या ड्रग अब्यूज़ देखने के लिए मिलता है, ये फैमिली से फ्रेंड से अलग रहने लगते हैं, सोशल एक्टिविटीज़ से विड्रॉल कर लेते हैं, कोई शादी ब्याह पार्टीज़ वगैरह में जाना बंद कर देते हैं, कोई भी एक्टिविटीज़ में जाना बंद कर देते हैं, अपनी जो कीमती चीज़ें हैं वो दूसरों को देना शुरू कर देते हैं, बहुत ज़्यादा सोने लगते हैं या इनकी नींद ही उड़ जाती है, बिल्कुल नहीं सोते हैं, ऐसे बेचैनी से बेचैन बिहेव करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं या फिर अपने आप को मारने की कोशिश करते हैं। बहुत बार देखने में भी आते हैं छोटी छोटी बातों में बोलते हैं, मैं कूद जाऊँगा, मैं मर जाऊँगा, या कलाई पे ब्लेड चलाना वगैरह इस तरह की कोशिश करते हैं। या फिर हर किसी को फ़ोन कर कर के गुड बाय बोलते हैं, या फिर बहुत सारे लोग इस तरह से बोलते हैं कि ठीक है, लाइफ में जो कुछ भी हुआ अच्छा वक्त गुज़रा और अब मैं, या गुड बाय, खुदा हाफिज़, इस तरह की, इस तरह की बातें करते हैं। तो इंसान का टॉक, उसका मूड, उसका बिहेवियर, तीन चीज़ें बहुत ही सिग्निफिकेंट होती है और यहाँ से ही समझ में आता है अगर उसकी सुसाइडल टेंडेंसी है, वो उसके बारे में सोच रहा है। अब ये तो वार्निंग साइंस हो गए, हम थोड़े से और वार्निंग साइंस को एक्सप्लोर करेंगे यहाँ पर और भी देखेंगे कि क्या क्या उसके अंदर होता है। टॉक, मूड और बिहेवियर को हम और अच्छे से समझेंगे। वो धमकी देने लगता है बात बात पर कि मैं मर जाऊंगा या मैं मर जाऊंगी, दूसरों को बताता है। और विड्रॉल तो मैंने बताया ही पहले कि फैमिली और फ्रेंड से विड्रॉल कर लेते हैं, उनके अलग रहना शुरू कर देते हैं। मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होते हैं, कभी बहुत ज़्यादा खुशी दिखाता है, बहुत ज़्यादा जोश दिखाता है और कभी एकदम से उदास हो जाता है। उसका बिहेवियर इम्पल्सिव होने लगता है, ऐसे इम्पल्सिव से आता है, चीज़ों में ठहराव, इत्मीनान, सुकून दिखाई नहीं देता। और दूसरी अहम चीज़ ये कि वो अपने मरने के बारे में लिखने या बोलने लगता है, कहीं वो नोट छोड़ता है, बहुत लोगों को इसके बारे में, बहुत सारे लोगों के सामने इस तरह से बात करता है कि मेरा अब जीने को दिल नहीं चाहता। तो ये वार्निंग साइंस हो सकते हैं। तो talking too much, talking less, isolation, sleep excessively, less sleep और collecting materials to do suicide. तो ये तो वार्निंग साइंस हुए suicide के, लेकिन इसके पीछे रीजंस क्या होते हैं, आखिर क्या वजह है कि इंसान में सुसाइडल टेंडेंसी पैदा हुई, उसको suicide का ख्याल कैसे आया? तो एक रिसर्च ये बताती है कि जो साइकोलॉजिकल इश्यूज, सबसे पहले तो जो भी लोग suicide कर, अटेम्प्ट करते हैं तो उनमें ये पाया गया कि उनको कोई ना कोई mental health symptoms, mental health के सिम्टम्स उनमें होते ही हैं, या फिर इल mental health कंडीशन उनकी होती है, जिसमें दो चीज़ें मैं आपको बताऊंगी कि एक तो prone to cluster B personality disorder इनका होता है, तो ये तो आपको 18 साल के बाद ही पता चलेगा। जो 18 साल के बाद वाले लोग हैं suicide में, उनके बारे में ही आप बता सकते हैं कि हाँ क्लस्टर बी पर्सनालिटी थी इनकी। उसके पहले वाले को आप प्रोन टू तो कह सकते हैं, लेकिन मोस्टली जो बच्चे होते हैं वो या तो एडीएचडी होते हैं या फिर पूर, पूरी तरह से एडीएचडी तो रिमार्क नहीं कर सकते, लेकिन इम्पल्सिव बिहेवियर इनका होता है, तो यही लोग सुसाइडल टेंडेंसी इनकी होती है। एक और रिसर्च बताती है कि young children who attempt suicide are six times more likely than their peers to attempt suicide again in adolescence.
एक और चीज़ इसमें इन्होंने ऐड की है, among younger children suicide attempts are often impulsive. के दो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है, एक तो एडोलेसेंस, जो एडोलेसेंट होते हैं उससे ज़्यादा सिक्स टाइम्स मोर जो यंग चिल्ड्रन होते हैं उनके अंदर सुसाइडल टेंडेंसी होती है। और उसकी क्या वजह होती है, क्योंकि ये इनका बिहेवियर मोस्टली इम्पल्सिव होता है, ये कुछ सोचते समझते नहीं, पहले से उनको नहीं रहता, बस अचानक से कोई चीज़ उनको हर्ट कर जाती है। और जैसे ये जो आज जो बच्चे का केस हुआ, इसने जो किया, तो ये एक इम्पल्सिव डिसीज़न ही था, ऐसा नहीं था कि बहुत दिनों से इसके मन में सुसाइडल थॉट चल रहे होंगे, बहुत दिनों से उसके मन में ज़िंदगी से मायूसी, ज़िंदगी से उदासी या जीने की इच्छा ख़त्म हो गई होगी, इसलिए उसने ऐसा किया। यंगर चिल्ड्रन में ज़्यादातर ये बिहेवियर इम्पल्सिव ही होते हैं और ये एडोलेसेंस से सिक्स टाइम, सिक्स टाइम्स ज़्यादा प्रोन होते हैं। एक और स्टडी बताती है कि mental health concern were identified in a third of the suicide deaths examined with the most common diagnosis being attention deficit hyperactive disorder, ये मैंने पहले ही बताया, या फिर depression, trauma including suspected और confirmed case of abuse, neglect and domestic violence. Was, uh, uh, domestic violence seen was mo-, in more than a quarter of children who died by suicide. Of children who reported have experienced trauma, almost half of ex-, experienced multiple traumatic events. Family related trauma problems such as divorce, family disputes, parental substance abuse, or a family history of a suicide or mental health concern were seen in more than a child. 39.8% of children who died by suicide. School problems such as expulsion, changing schools or suspension were also repeated, reported for almost a third, 32% of children who died by suicide. मतलब हम ये पूरी रिपोर्ट का निचोड़ ये बता सकते हैं कि, उम, सबसे ज़्यादा तो वो बच्चे suicide करते हैं। देखिए इसमें एक तो 40% जो बच्चे हैं जो, एब्यूज़ वाले हैं, इनकी एब्यूज़ की हिस्ट्री है या डोमेस्टिक वायलेंस है, फैमिली प्रॉब्लम्स है, पेरेंट्स का डिवोर्स हुआ है, पेरेंट्स में से कोई substance abuse, substance addiction, addicted है, कोई भी ड्रग है या अल्कोहल है, या फिर फैमिली में और कोई सुसाइडल हिस्ट्री है या mental health की हिस्ट्री है, ये सबसे ज़्यादा होते हैं। और उसके बाद में जो सेकेंड नंबर पे है वो स्कूल स्कूल प्रॉब्लम्स की वजह से बच्चे suicide करते हैं। थर्ड नंबर पे उनके जो ए डी एच डी वगैरह के इश्यूज़ होते हैं, बच्चे का इम्पल्सिव बिहेवियर होता है। तो ये सारे रीजंस होते हैं बच्चों के suicide करने के।
तो हमने वार्निंग साइंस भी देख लिया कि किस तरह का बिहेवियर आ रहा है, किस तरह की टॉकिंग आ रही है, तो पता चले कि इसके मन में suicide के थॉट चल रहे हैं, उसके पीछे रीज़न क्या-क्या हो सकते हैं, हमने वो भी देख लिया। अब हम देखेंगे कि इसको roka किस तरह से जा सकता है। तो सबसे पहले तो शुरुआत तो पेरेंटिंग से होती है। जब बच्चा मतलब जब प्रेगनेंसी जब कंसीव हुआ है तब से ही मैं किस तरह से जो माँ की मेंटल कंडीशन होती है, फैमिली के जिस तरह से हालात चल रहे हैं, घर का जो माहौल रहता है, वो सारी चीज़ें भी बच्चे की पर्सनालिटी शेप करने में एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। फिर उसके बाद में जब बच्चा पैदा हो गया, किस तरह से पेरेंट्स का बिहेवियर किस तरह से आ रहा है, कैसे नर्चर हो रहा है, क्या सारी चीज़ें, वो, वो सारी चीज़ें सभी कुछ एक बहुत ही वास्ट वो टॉपिक है और पेरेंटिंग पे एक अलग से वीडियो बन, बन सकती है। मतलब इसमें तो वो कवर नहीं हो सकता, लेकिन अगर हमको साइन दिख रहे हैं तब हम क्या कर सकते हैं। सिर्फ पेरेंटिंग में मैं एक ही बात ऐड करूँगी, पूरा पेरेंटिंग तो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर सकती, कि जब आप बच्चों की परवरिश करना शुरू करते हैं, मतलब जब बच्चा आपकी गोद में आया है, जब बच्चा और आपने ने, उसके, उसकी देखभाल करना और उसको सब करना शुरू किया है, तो तब से उस वक्त तो बच्चा शऊर वाला नहीं होता, बच्चा समझ वाला नहीं होता, लेकिन ये चीज़ अगर आपके अंदर होगी तो जब बच्चा बोलना स्टार्ट करेगा, बच्चा समझना स्टार्ट करेगा डेढ़ दो साल की उम्र में, तो तब से वो ये चीज़ों को ख़ुद ब खुद एसोसिएट करेगा और ख़ुद का खुद, ख़ुद ब खुद कनेक्ट करेगा वो, कि आप भले ही किसी भी फेथ पे बिलीव करते हैं, लेकिन आपका आपके क्रिएटर से एक कांटेक्ट होना चाहिए, मतलब एक कनेक्शन होना चाहिए। आपको आपके मन में ये चीज़ हो कि आपको, आपको जिसने भी बनाया है, जिस पे भी आप बिलीव करते हैं कि जिसने आपको दुनिया में भेजा है, जो वाप, आप वापस आपको ले जाने वाला है, जो आपकी ज़िंदगी और मौत के लिए है, मतलब जिसको भी आप क्रिएटर मानते हैं, तो जब आपका उसके साथ में एक कनेक्शन होता है ना, तो आपको लाइफ में एक पर्पस मिलता है, लाइफ में आपको एक एम मिलता है। और जब लाइफ में एम होता है तो इस तरह के थॉट ऑटोमेटिक नहीं आते हैं। सपोज़ आते भी हैं तो वो बहुत जल्दी हम उसको ओवरकम कर सकते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको शुरुआत से ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए। अब हम ये देखेंगे कि बच्चे में जब हमको साइंस दिखने लगे हैं तो हमने क्या करना है। तो बच्चे से बात करना है, बच्चे को सुनना है, बोलना कम है, आपको सुनना ज़्यादा है। बच्चे के मन में क्या क्या है। बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चा ठीक है, हम ऐसा तो सोचते हैं कि हम बच्चे से बात करेंगे, बच्चे को सुनेंगे, लेकिन जब बच्चा बोलना स्टार्ट करते हैं तो हम बीच-बीच में उसको सजेशंस देने लगते हैं, बीच-बीच में हम बताने लगते हैं ये सही है, ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये तुमने ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, ये तुमने ये बहुत।
ये काम बहुत अच्छा किया है या ये बहुत गलत किया है। तो इससे क्या होता है कि टॉपिक ही चेंज हो जाता है और बच्चा जो बोलना चाहता है वो उसके मन में ही रह जाता है। इसलिए प्लीज़ आप अच्छे लिसनर हो के बच्चे की बात सुने, तभी बच्चे के मन में जो कुछ चल रहा है वो बाहर निकलेगा। अदरवाइज़ आप तो ये कहेंगे कि मैंने तो बहुत बार बात करने की कोशिश की, मैंने तो उससे बहुत बार बात की, लेकिन उसने मुझे बताया ही नहीं। तो प्लीज़ आप अच्छे लिसनर बनिए। दूसरी बात ये कि उसको ये बताइए, उसको ये यकीन दिलाइए कि कोई भी ट्रीटमेंट या उसको जिस भी किस्म की हेल्प चाहिए वो मिल सकती है। उसके मन में क्या ख्वाहिश है, क्या वो उसे कैसे पूरा किया जा सकता है, एक डिग्निफाइड वे में। और कौन सी ख्वाहिश पूरी करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन हम यहाँ पर उसको ये नहीं सिखाएंगे कि क्या सही है क्या गलत है। हम उसको किसी भी तरह की प्रीचिंग नहीं करेंगे, कोई भी चीज़, इवन हम उसको suicide के बारे में भी नहीं बताएंगे कि ये बहुत सही है ये बहुत गलत है। किसी भी तरह की हम उसको नसीहत नहीं करेंगे और ना हम ये भी नहीं बोलेंगे उसको कि अरे नहीं suicide कोई इतनी भी बुरी चीज़ नहीं है, हम उसको ऐसा भी नहीं बोलेंगे। मतलब बहुत बार लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर हम किसी चीज़ को लाइटली लें या हम ऐसे लाइट वे में बात करें तो फिर वो उसको उतना ज़्यादा सीरियस नहीं लेता और ऑटोमेटिक वो ख्याल उसके दिल से निकल जाता है। तो ऐसा नहीं होता, आप भूले से भी ऐसा नहीं बोलेंगे। तो एक और इम्पोर्टेंट चीज़ ये कि आप उसको किसी भी बात पे शर्म नहीं दिलाएंगे कि वो जो बोलते हैं ना तुमको डूब के मर जाना चाहिए या फिर तुमने तुमको शर्म नहीं आई, तुम ऐसे इत, एक इतनी अच्छी फैमिली से बिलोंग करते हो, तुम इतनी अच्छी स्कूल में पढ़ते हो, तुमने ऐसा काम किया, तुम ऐसे, तो इस तरह से आपको बच्चे को शर्म नहीं दिलानी चाहिए। बच्चे और आपको नॉन जजमेंटल होते हुए बच्चे की बात सुननी चाहिए। उसमें किसी भी तरह की अपनी राय नहीं बताना चाहिए, ये सही है ये गलत है, वो टीचर ने, वो बंदे ने, वो आपके फ्रेंड ने ये सही किया या ये गलत किया, अच्छा उसने ऐसा किया क्या, बाप रे कितनी तुम्हारी इंसल्ट की, इस तरह की बातें आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। और एक सबसे अहम चीज़, किसी बच्चे में या किसी एडोलेसेंस में, किसी यंगस्टर में या किसी बड़े एज के इंसान में भले से सुसाइडल टेंडेंसी दिखे या ना दिखे, ये हमको एक फैमिली एनवायरनमेंट घर में मेंटेन करना ही चाहिए। कम से कम एक टाइम का खाना सब लोगों ने साथ में खाना चाहिए। हम अपनी दिन भर की बातें एक दूसरे के साथ में शेयर करें, एक दूसरे के साथ में एक अच्छा फ़न टाइम गुजारें, एक अच्छा वक्त गुजारें। ये बात मैं अपने स्टूडेंट्स को भी हमेशा ही कहती हूँ कि दिन भर में जो आपके साथ में हुआ, आप स्कूल की एक छोटी छोटी बात, ये टीचर आए उन्होंने ये पढ़ा है, फ्रेंड के साथ ऐसे गुजरा, टिफ़िन मैंने पूरा फिनिश किया था नहीं किया था, हर एक बात जो आपको बिल्कुल यूज़लेस भी लग रही है वो आप आपके पेरेंट्स से ज़रूर किया करें। तो इससे क्या होता है कि आप आपके मन में कुछ कॉन्फ्लिक्ट नहीं नहीं रह जाता है। और इससे क्या हम एक दूसरे, हम मोटिवेट होते हैं एक दूसरे को से अपने गम या अपनी परेशानियाँ शेयर करने के लिए और हेल्प हासिल करने के लिए। नहीं तो बहुत बार ऐसा होता है कि इंसान को किसी से मदद मांगने में शर्म लगती है या उसको ऐसा लगता है कि अपना आप छोटा लगता है या फिर उसको ऐसा लगता है कि उसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो अपनी प्रॉब्लम खुद सॉल्व कर सके तो उसको अच्छा नहीं लगता है मदद मांगने के लिए, वो झिझक होती है एक। जब हम एक दूसरे के साथ में सारी ही बातें शेयर करेंगे तो हम अगर सामने वाले फिर बोलने में आता ही है दिन भर में जो कुछ भी आपके साथ अच्छा बुरा हुआ ऑफिस में, जॉब में, school में, पढ़ाई में, दोस्तों के साथ, खेल के मैदान में, तो फिर सामने वाला आपको बताते हैं अरे ऐसा हुआ, इस मसले को ऐसे सॉल्व करना चाहिए। तो ऑब्वियसली फिर आप भी जब उसको कोई इशू होता है तो आप भी उसको बताते हो, तो ये एक पूरी टेंडेंसी बनती है। तो इस तरह से जब अगर फैमिली का इन्वायरमेंट हो तो कोई बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम भी फैमिली में आती है तो सब में लोग मिलके उसको अच्छे से सॉर्ट आउट कर पाते हैं और इस तरह की टेंडेंसीज नहीं आती हैं। तो ये तो एक ब्रीफ सा मैंने बताया है। अगर आपको और किसी तरह की हेल्प चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मेरा कांटेक्ट नंबर भी दिया है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और डॉक्टर प्रवीण वर्मा साइकेट्रिस्ट है, नागपुर में माइंड केयर उनका क्लिनिक है, आप वहाँ पर भी उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको उनका एड्रेस मिल जाएगा। Have a good day. और अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा इम्पल्सिव है या आपका ख़ुद का ही नेचर इम्पल्सिव है, आप सोच समझ के डिसीज़न नहीं लेते या सोच समझ कर बात नहीं करते, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाऊंगी और इंशाल्लाह आपको उससे ज़रूर हेल्प मिलेगी। I hope ये भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हुआ होगा। Thank you.